जब किसी को हिचकी आती है तो मस्तिष्क में पहला विचार आता है, कोई याद कर रहा है। कुछ लोग अपने करीबी लोगों के नाम सोचने शुरू कर देते हैं और जिस नाम को सोचने पर हिचकी रुक जाती है, निर्णय लेते हैं कि वह व्यक्ति याद कर रहा था। जब उस व्यक्ति से पूछा जाता है तो मोस्ट ऑफ़ द टाइम वह बात सही निकलती है। यह बात कोई संयोग नहीं है। जब कोई व्यक्ति दिल से किसी को याद करता है तो उसके मस्तिष्क से ऊर्जा तरंगें निकलती हैं, जो याद किए जा रहे व्यक्ति तक पहुँच जाती हैं। विशुद्धि चक्र हमारे गले में होता है, उसके कार्यों में बाहरी ऊर्जाओं का शोधन भी शामिल है। यह बाहर से आ रही ऊर्जाओं की पहचान करता है, फिर उसे उपयोग के लिए आगे भेज देता है। किसी के द्वारा याद किए जाने की ऊर्जा तरंगें अचानक आती हैं। अचानक आने के कारण विशुद्धि चक्र जब उनकी पहचान नहीं कर पाता तो आगे बढ़ने से रोक देता है। ऊर्जा तरंगें गले में अटक जाती हैं, जिससे हिचकी आने लगती है। याद करने वाले संभावित लोगों के नाम लिए जाते हैं। जिस नाम के साथ ऊर्जा तरंगें मैच करती हैं, विशुद्धि चक्र उसकी जानकारी आज्ञा चक्र को भेजता है। आज्ञा चक्र याद करने वाले व्यक्ति की पहचान करके विशुद्धि चक्र को बताता है कि ऊर्जा तरंगें किसी जान पहचान वाले से आ रही हैं, इनसे कोई खतरा नहीं है, तो इन्हें आगे जाने दिया जाए। आज्ञा चक्र की सहमति पर विशुद्धि चक्र रोकी गई ऊर्जा तरंगों को अनाहत चक्र की तरफ़ भेज देता है। गले में ऊर्जा की फसावट हट जाती है। इस तरह याद कर रहे व्यक्ति का नाम लेते ही हिचकी रुक जाती है। दूसरा पॉइंट ये है कि पानी ऊर्जाओं को अपने साथ बहा ले जाता है, तो पानी पीने से भी हिचकी बंद होने की संभावना रहती है। दरअसल पानी विशुद्धि चक्र द्वारा गले में रोकी गई ऊर्जाओं को अपने भीतर घोल कर नीचे बहा ले जाता है, जिससे हिचकी का कारण बनी गले की रुकावट हट जाती है। हिचकी के समय कुछ लोग पीठ पर झपकी मारते हैं, जिससे गले पर भी झटका लगता है और झटके से गले में फंसी ऊर्जा नीचे चली जाती है। इससे भी हिचकी बंद हो जाती है। वैसे हिचकी के कुछ और भी कारण होते हैं, मगर मुख्य कारण गले में ऊर्जाओं का फंसाव ही होता है, जिससे प्रमाणित होता है कि जब हम जिसे याद करते हैं उसके साथ हमारा इथरिक लिंक या सूक्ष्म संपर्क स्थापित हो जाता है। ऊर्जा विज्ञान के मुताबिक जब कोई किसी के बारे में सोचता है तो उसी क्षण उससे सूक्ष्म संपर्क स्थापित हो जाता है। मानसिक रूप से दोनों एक दूसरे से जुड़ जाते हैं। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि दोनों कितनी दूरी पर हैं। या सूक्ष्म संपर्क की तरंगों को डिकोड कर लिया जाए तो दोनों बिना यंत्र एक दूसरे की बात सुन सकते हैं और कह सकते हैं। दोनों में से जो ऊर्जा लिंक को डिकोड करना जानता है वह दूसरे की बात को सुन लेता है। इथरिक लिंक ऊर्जा की डोर सा होता है, जो मन की गति से विचारों के साथ प्रवाहित होता है। ऊर्जा की यह डोर अपने लक्ष्य को खुद ही ढूंढ लेती है।
ऊर्जा विज्ञान के क्षेत्र में इथरिक लिंक को सिल्वर कॉर्ड कहा जाता है। अलग अलग लोगों की सिल्वर कॉर्ड अलग अलग तरह की होती है। यह व्यक्ति के ऊपर सहस्रार चक्र से जुड़ी होती है। सहस्रार चक्र ब्रह्मांडीय शक्तियों के संपर्क में रहता है। अध्यात्म में जो जितना प्रबल होता है, उसकी सिल्वर कॉर्ड उतनी ही शक्तिशाली होती है। ठीक है तो जो धार्मिक कर्मकांड में जितना प्रबल होता है, जितनी उसकी भावना उन चीज़ों से जुड़ी होती है, उसकी सिल्वर कॉर्ड उतनी ही शक्तिशाली होती है। जिस सिल्वर कॉर्ड की मोटाई, जिसकी सिल्वर कॉर्ड की मोटाई जितनी ज़्यादा होती है, वह उतनी अधिक सक्षम होती है। अध्यात्म से जुड़े लोगों की सिल्वर कॉर्ड को नाप कर आसानी से पता लगाया जा सकता है कि कौन कितनी सिद्धियों का मालिक है। सिल्वर कॉर्ड जितना सक्षम होती है, देवी देवताओं और देवदूतों से उतनी ही आसानी से संपर्क स्थापित होता है। जब किसी देवी देवता या देवदूत को याद किया जाता है तो उनसे भी इथरिक लिंक स्थापित हो जाता है। देवी देवताओं और देवदूतों को इथरिक लिंक डिकोड करना आता है। वे ऊर्जा तरंगों के द्वारा याद करने वालों की भावनाओं को डिकोड कर लेते हैं। भावनाओं के आधार पर वे तय करते हैं कि किसकी मदद की जाए और किसकी ना की जाए। जिसकी भावना सच्ची होती है, वे उस समझ जाते हैं और उसकी मदद करती हैं। और जिसकी भावना झूठी होती है, जो बेमन भगवान को याद करता है तो उसकी मदद नहीं की जाती। जब किसी व्यक्ति द्वारा अपने अधीनस्थ देवदूत को निर्देश मिलता है तो जब किसी देवता द्वारा अपने अधीनस्थ देवदूत को निर्देश मिलता है तो वे इथरिक लिंक के सहारे तत्काल देव भक्त की सहायता करने पहुँच जाते हैं। जब कोई व्यक्ति सीधे देवदूतों की पूजा साधना करके उन्हें पुकारता है तो भी वे इथरिक लिंक के सहारे उस तक पहुँचते हैं। उनसे संपर्क का, देवदूतों से संपर्क का यही विज्ञान है।